हाई असलाम अलेकुम आज आपको जो है प्लेयर्स एडिशन में पैंथर सीरीज दिखाएंगे पैंथर सीरीज बहुत लिमिटेड रहती है और बहुत प्रीमियम आप एक टाइप का कह सकते हैं इस में जो है आपको बेट 1150 से लेकि 1180 ग्राम में जाएगा जैसे इन बैट का है 1150 से लेकि 1180 ग्राम के अंडर बेट है तो इस दे प्रोफाल इस प्रोफाल में या सीरीज में आपको प्लेयर्स एडिशन में 40 mm का एज मिलता है जो कि ICC अप्रूब होता है कि यह आप इसकी बैट साइड देख सकते हैं यह साइड है और यह फ्रेट साइड है बहुत ही क्लीन विलोज रहती है पैंथर सेरीज में उसके बाद और एक बैट है सेम यह पॉर बैट यह आरेडी सोल्ड आउट है किसी का पैंथर सीरीज का ओर्डर है एक बार आप सबको दिखाना जाता आपको क्याश्रीज मिल सकती है यह जो बैट है इस बैट का प्राइस जो रहेगा 3500 रुपीज रहेगा साइड प्रोफाइल और यह न प्रोफाइल है ओंका मंशा में प्लुपींस कराऊंगा यह और एक बैठ है ऑर यह अग्हें उसका प्रोफिय अपैक साइड जै सकते हैं कोई भी कवी किन ही हम अपने कि सी भी बैट इस अधे ह sür्ट्रन साइड अगर इस बैट का मांतिए चले है तो आपको अप्राउमेटली 30-40 ग्राम जो है वह हलका पिक अपर रहेगा ऐसके बाद हमारे पास और यह पैंथर में पाइज में देख सकते हैं पीछे बैक साइड में भी ग्रेंज कितनी विसिबल आप शवाईड यह बे। इन बैट्स पे हमारे पास जो है इस टोक और हैंडल की गैरंटी रहती है अगर स्टोक में कोई इशू आता है विए 20 डेज आप प्लेश कर सकते हैं हैंडल में कोई इशू है हम उसको रिप्लेश्मेंट प्रवाइड करते हैं कि मैं आपको इसका पिरिंगता से एक बाद करा लेता हूं मेरे बास अभी जो है वाल अवेलेब्ली नहीं है एमर से मैं आपको प्लेश कराता हूं आप रिपाउंड और आपको बता चार रहा होगा पांच कितना अच्छा है इसके बाद दूसरा बाट है कि अच्छा रिपोना आ रहा है आप थोड़ा क्लोज आई है कि सबसे में चीज़ों होती है वह स्ट्रोक और हैंडल होती है उन दो चीज़ों की हम गैरेंटी प्रवाइड कर रहे हैं पिकास और बहुत सारे क्वार्टी चेक्स भी होते है उसके बाद हम करते हैं और अभी बिल्कुल भी नहीं होएं जो है और भी ज्यादा मेरे पास जो है ना एक बैट अभी स्टॉक में एवलेबल है आप यह बैट भी चेक कर सकते हैं इसमें स्टीकर्स नहीं लगे हैं पर स्टीकर लगके ही मिलेंगे आपको विदाउट अब जो नहीं होगा है तोटली नो कंद गेंगे अट ओल तुक है यह साइड प्रोफाइल है और यह उसका फ्रेंट देख सकते हैं बिल्कुल क्लीन फ्रेंट है इस पैंथर सीरीज में यही आपको चीज मिलती है कि आपको क्लीन विलोज मिलती है तो इस अपरा देखना चा कि अब तो तो पंच और इंप्रोब होगा हमेशा बैटके मीड़न में जो है जादा स्टोक रहता है क्यों सेंटर स्वरी टो में और एजिस में बहुत कम पंच रहता है इसके मुकाबले सेंटर के मुकाबले पिकाज जब प्रेसिंग होती है तो यह चीज पर और यह चीज में ज्यादा प्रेसिंग के process फोट जैदा होता नहीं बीछे खाली रहता है कोई सपोर्ट नहीं मिलती साएड़ मैं कोई सपोर्ट में नीमील strategist स्बीक्त्य गारें शांच यहिए पंच को यह बैटको जैनियोघ अगर आप इसको सेफोटी अधी बीटो करेंगे सीगे yess 20 30 40 फर्सेंट होगा पर पूरा इंप्रूउव नहीं होगा उतना पंच आपको वरह में नहीं मिलेगा है उतना पंच आपको बॉट्टम में मिलेगा इस विप पंच आपको आप जितना ही करतों में मिलेगा तो कहले ने दी दान में रख़े आप लोग इसलिए प्रोटेक्ट करनी पड़ती है विकाज आपको जो है उतना पंच नहीं मिलता उतना जो है प्रेसिंग इस जगह पर नहीं होती है और बहुत सारे लोग अगर यह बैट देख भी रहोंगे बहुत सारे लोग आप एक बार फिर से देख सकते हैं बहुत सारे ऐसे बैट इस जो हैं इंग्लीश विलो में बेच के लोगों को चोना लगाते हैं अगर आप एक मेंट आप सोचिए कि यह बैट इंग्लीश विलो है आप सारे लोग ऐसे चीज़े जो करते हैं तो मैं आप से रुकेस्ट करूंगा इन सब चीज़े से बचे प्लस और करने के लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं कॉलिश जो है 11 एम टू 6 पीम है बाकिट डिलवेरी जो है 47 डेज में मिल जाएंगी स्योडी भी अवलेबल है 500 रुपीज उसके लिए आडवांस आपको पेह करना होगा थैंक्यू सो मुच